रंग बिरंगे बहुत सारे मैरीगोल्ड के पौधे मैं लेके आई हूँ नर्सरी से। तो चलिए आज इनको लगा लेते हैं। लगाने के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किए हैं ग्रो बैग और इनके बॉटम को कवर करने के लिए आप चाहें तो न्यूज़पेपर जो है फिल कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं फिल कर रही हूँ कापियाँ जो होती है ना, वो जो दिवाली में हम सफा साफ़ सफ़ाई करते हैं और निकालते हैं, बस वही है। इनको कम से कम तीन से चार इंच तक मैंने जो है नीचे बॉटम में बिछा दिए। और मिट्टी की बात करूँ तो मैरीगोल्ड का लगाने के लिए मैंने बिल्कुल सिंपल सा मिट्टी लिया है, यानी कि 50 परसेंट के करीब जो है नॉर्मल गार्डन सॉइल है। पुराने जो मिट्टी होती है हमारे गार्डन की हुई है वही है। इनको थोड़ा सा जो है मैंने सन ड्राई कर लिया है, उसके बाद स्टोर करके रख लिया था। इसमें मिलाए हैं मैंने 10 परसेंट के करीब नीम खली और जो है 30 परसेंट गोबर की खाद। तो ये जो है तीन ग्रो बैग में मैं फिल कर रही हूँ और ग्रो बैग भी जो है 12 इंच का है, हाइट में बात करें तो 12 इंच का है और ऐसे 6 इंच का है। तो ग्रो बैग में जो है मिट्टी बहुत ज़्यादा लग जाती है। तो पहले हम थोड़ा सा मिट्टी यानी कि आधा पार्ट मिट्टी फिल कर लेंगे, उसके बाद जितने भी पौधे जो भी पौधे हम लगाएँगे ना उनके रूट बॉल को इसमें प्लेस कर देंगे। तो मिट्टी को थोड़ी तरीके से जो है सेटल करना बहुत ज़रूरी है ताकि एयर पॉकेट जो होते हैं ना वो नो ना रह पाए। तो चलिए फिर पौधे को लेके आते हैं और देखिए इतने पौधे बड़े हैं, बड़े से मैं लेके आई हूँ और इनके फूल जो है बहुत ही बड़े बड़े हैं। तो पॉली बैग से निकालना बहुत ही आसान है। इस तरीके से हम दोनों कोनों को पकड़ेंगे और सेंटर में जो इधर से दूसरे हाथों से पौधे को पकड़ेंगे और आराम से धीरे धीरे जो है खींचेंगे तो क्या है ये लिफाफे जो है बाहर आ जाएँगे और हम रूट बॉल को ज़्यादा छेड़ेंगे नहीं, डिस्टर्ब नहीं करेंगे। जैसे हमने निकाला वैसे ही जो है हमने प्लेस कर देना है, यानी कि लगा देना है। तो सभी कलर को मैं निकाल देती हूँ। यहाँ पे मैं तीन कलर लगाने जा रही हूँ। तो देखिए एक तो जो कलर है बहुत ही प्यारा है और इनके फूल भी जो है बहुत प्यारे प्यारे बड़े बड़े से हैं। कई सारी ऐसे क्वेश्चन आ रही हैं कि हमारे जो मैरीगोल्ड के पौधे हैं बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं। तो मैरीगोल्ड के पौधे में इनकी पत्तियों में बहुत जो समस्या होती है ना, एक तो कर्ल की समस्या होती है नहीं और एक फंगस लग जाती है और दूसरा जो है स्पाइडर माइट्स का भी जो अटैक इन पौधों में हो जाता है। तो इनसे बचाव के लिए हमें सबसे सबसे पहले क्या करना है, पहले ही हमने इनको जो है देखभाल अच्छे तरीके से करनी है, यानी कि हर एक पंद्रह से पंद्रह दिनों में, पंद्रह दिन काफ़ी है, पंद्रह दिन के अंतराल में इनको, इनको नीम ऑयल से जो है छिड़काव ज़रूर करना है, ताकि इसमें जो है कोई भी जो है चाहे ये फंगस बोल लीजिए या फिर माइट्स बोल लीजिए, एफिड बोल लीजिए या फिर जो कर्ल की जो समस्या होती है, इनकी पत्तियाँ मुड़ जाती है और धीरे धीरे क्या होता है कि पौधे की पत्तियाँ खराब होती है और पौधा भी जो है पूरा का पूरा खराब हो जाता है। तो एक ऑरेंज कलर में है और एक हल्दी कलर में है और एक थोड़ा सा जो है येलो में है। तो तीनों को मैंने देखिए सेंटर में प्लेस कर दिया। अब मिट्टी को हम फिल कर देंगे, दबा दबा के कुछ इस तरीके से हम फिल करेंगे और हम सेट कर देंगे मिट्टी को। बस हमारा जो है रिपोर्टिंग का काम हो जाएगा। और देखिए इसी के द्वारा जो है मैं इस तरीके से दबा दबा रही हूँ ताकि बीच में जो है गैप ना बनने पाए।
और ज़्यादातर क्या होता है कि जैसे कि मैरीगोल्ड की जो पत्तियाँ हैं नीचे से ब्राउन होने शुरू हो जाती है और ऊपर तक जो, यानी कि आज हमने देखा ना कि हमारा पौधा बिल्कुल सही सलामत है, लेकिन कल देखा कि हमने जो पौधा हमारा वो ख़राब हो गया। ऐसा जो है समस्या देखने को मिलता है मैरीगोल्ड के पौधे में। तो इससे बचाव के लिए हमें सबसे पहले ही कदम उठाने चाहिए, यानी कि इनको फंजीसाइड और मिट्टी जब तैयार कर रहे हैं तो नीम खली का इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा। और एक और जो समस्या होती है पत्तियों में, इनकी जो है लीफ वायरस जो होती है ना, लीफ माइनर की समस्या ज़्यादातर आ जाती है मैरीगोल्ड के पत्तियों में। तो सबसे पहले आप नर्सरी से लेके आ रहे हैं तो वहाँ पे ही जो है पत्ती, जो पौधा है ना, आप जो उठाएँगे पौधा अच्छे तरीके से चेक कर लीजिएगा कि कोई भी इसमें रोग तो नहीं लगे हैं, पौधा चेक करके ही लीजिएगा। और वो पौधा ले जो है लाने की कोशिश कीजिएगा जिसमें सिर्फ कलियाँ हों, फूल जो है कम खिले हों। तो जहाँ से मैं लेके आई थी वहाँ पे तो फूल खिले ही थे सभी पौधों में, तो फिर मैं ऐसे ही लेके चली आई। लेकिन मैंने पौधे को ठीक से जांचा जो है परखा कि इसमें किसी भी प्रकार का रोग या अटैक तो नहीं है। तो मैं बात कर रही थी लीफ माइनर की। लीफ माइनर जो है मैरीगोल्ड में बहुत नॉर्मल समस्या आती है। तो जब भी आप फर्स्ट स्टेज में ही देखें ना कि इनकी पत्तियों में लीफ माइनर का अटैक हो गया है, तो उस पत्तियों को आप तोड़ लीजिए, तोड़ के जो है बाहर फेंक दीजिएगा, कंपोस्ट बिन में मत डालिएगा। तो देखिए बातों बातों में क्या है, हमारा पौधा लग के रेडी हो गया और पानी दे देंगे और इनको रख देंगे। अब मैं ऊपर से शावरिंग कर रही हूँ, तो ध्यान दीजिएगा मैंने फूलों के ऊपर से शावरिंग नहीं किया। फूल खिलने के बाद मैरीगोल्ड के ऊपर जो है पानी नहीं पड़ना चाहिए, नहीं तो फूल बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं और हैवी के कारण लटक जाते हैं। तो मैं यहाँ पे इनके क्या है, जहाँ पे मैं इनको रख रही हूँ वहाँ पे आधा ग्रीन नेट है और आधा जो है खुला है, यानी कि धूप तो इनको मिलेगी। अब दो से तीन दिन के बाद जो है मैं इनको फुल ओपन में जो है प्लेस कर दूँगी। तो इस तरीके से हम अपने मैरीगोल्ड को केयर करेंगे और पानी हम सोच समझ के देंगे, पानी ज़्यादा हम नहीं देंगे पौधे को, नहीं तो पौधा ख़राब हो जाता है।